दोस्तों, आज के इस विडियो में हम बात करने जा रहे हैं निकॉन का Z50 model और निकॉन का लेटेस्ट zfc model के बारे में। मुझे कुछ कमेंट्स आ रहे थे जिसमें पूछा जा रहा था कि इन दोनों में से कौन सा हमें ख़रीदना चाहिए, कौन सा बेस्ट कैमरा रहेगा। खासकर अगर कैटेगरी की बात करूँ, अगर वेडिंग्स के लिए कौन सा बेस्ट रहेगा या फिर ब्लॉगिंग के लिए कौन सा कैमरा बेस्ट रहेगा। तो दोस्तों उसके बाद मैंने सोचा क्यों ना इन दोनों मॉडलों पे कुछ विडियो बनाया जाए, तीन से चार विडियो, जहाँ पे मैं आपको बता सकूँ कि अगर आप वेडिंग के लिए यूज़ करना चाहते हैं या फिर आप ब्लॉगिंग के लिए यूज़ करना चाहते हैं या फिर पर्सनल के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो इन दोनों में से कौन सा कैमरा आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो जो पहला आज का विडियो होने वाला है कुछ एक्सटर्नल डिफरेंस के बारे में अंतर बताऊंगा कि अगर आप निकॉन का Z50 कैमरा लेते हैं या फिर zfc कैमरा लेते हैं, खास डिफरेंस आपको क्या देखने मिलेगा दोनों कैमरे में। क्योंकि दोस्तों दोनों ही कैमरे निकॉन के APS-C mirrorless कैमरे की कैटेगरी है। और मैं अगर निकॉन के Z50 के बारे में बताऊँ तो वो फर्स्ट APS-C mirrorless camera रहा है, उसके बाद निकॉन ने दूसरा निकॉन का जो zfc model है उसे लॉन्च किया था। तो चलिए सबसे पहले उसके डिफरेंस के बारे में बात करते हैं। तो चलिए विडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इसके डिज़ाइन और हैंडलिंग को लेकर। तो डिज़ाइन और हैंडलिंग की अगर मैं बात करूँ निकॉन Z50 model की, तो कहीं ना कहीं हमारे निकॉन का Z5, Z6, Z7 से प्रेरित है। आपको सेम कंट्रोल्स और सेम डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाएगा। बस साइज़ की बात करूँ तो यहाँ कहीं ना कहीं निकॉन का Z50 model थोड़ा कॉम्पैक्ट है, थोड़ा लाइट वेट है हमारे फुल फ्रेम कैमरों से। पर डिज़ाइन और मैं हैंडलिंग की बात करूँ तो आपको निकॉन का Z50 model काफ़ी कंफर्टेबल हैंडलिंग एंड ग्रिप देता है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक काफ़ी ऊंची से ग्रिप मिल जाती है, जहाँ पे आपको वन हैंड कंट्रोल की अगर बात करूँ तो कहीं ना कहीं काफ़ी फिट और कंफर्टेबल फील होता है। और डिज़ाइन की बात करूँ तो आपको निकॉन के जो फुल फ्रेम हमारे कैमरे हैं उनसे कहीं ना कहीं मिलता जुलता आपको डिज़ाइन इसमें देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों निकॉन का zfc की अगर मैं डिज़ाइन और हैंडलिंग की बात करूँ तो डिज़ाइन तो देखिए बिल्कुल ओल्ड रेट्रो डिज़ाइन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अगर आपने निकॉन का FM2 model अगर आपने देखा हो तो कहीं ना कहीं उसी से प्रेरित ये मॉडल का डिज़ाइन दिया गया है। और हैंडलिंग की बात करूँ तो कहीं ना कहीं थोड़ा निराश आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसकी हैंडलिंग बहुत ही ज़्यादा फ्लैट है। आपको कहीं ना कहीं एक्सटर्नल ग्रिप का इसमें यूज़ करना होगा। अगर आपको प्रॉपर अगर हैंडलिंग हैंड फील चाहिए इसमें तो आपको एक ग्रिप, एक्सटर्नल ग्रिप इसमें अटैच करना पड़ेगा। तो लुक वाइज तो एकदम रेट्रो लुक है और डिज़ाइन वाइज यहाँ पे आपको बिल्कुल बिल्कुल ही बहुत बढ़िया आपको प्रीमियम डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अगर दोस्तों मैं कंट्रोल्स और बटन्स की बात करता हूँ तो कहीं ना कहीं निकॉन का Z50 model हमारे फुल फ्रेम के कैमरे जो आते हैं, निकॉन का Z5 हो गया, निकॉन का Z6 हो गया, Z6 II हो गया, उनसे काफ़ी मिलता जुलता इसमें आपको कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। और वहीं पे अगर मैं निकॉन के zfc के कंट्रोल्स की बात करूँ तो बिल्कुल अलग कंट्रोल्स है। मतलब ऊपर की ओर खुद से आप देखिए दो से तीन डायल आपको देखने को मिल जाते हैं, जिसमें ISO, shutter speed, जैसे आप फंक्शन को ऑपरेट कर सकते हैं। तो इसके जो कंट्रोल्स है बिल्कुल हमारे पुराने मॉडल जो एफ एम टू मॉडल आते थे उनसे बिल्कुल मिलता जुलता मॉडल दिया गया है। उसके बाद दोस्तों एक बहुत बड़ा डिफरेंस और इसमें देखने को मिल जाता है इसके स्क्रीन को लेके, क्योंकि निकॉन का Z50 model जब आया था जो उसकी स्क्रीन थी वो आपको टिल्ट मिल जाती है। हाँ, उसको 360 आप सेल्फी की तरह यूज़ कर सकते हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपको ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है कि जब आप अपने कैमरे को किसी भी ट्राइपॉड में माउंट करते हो तो वो आप सेल्फी की तरह इस कैमरे को यूज़ नहीं कर सकते हो। अदरवाइज़ इस कैमरे की स्क्रीन को एक हाई एंगल एक लो एंगल में काफ़ी इजीली आप शूट कर सकते हो, बट आपको प्रॉब्लम वहाँ पे आने वाली है। उसके बाद अगर मैं निकॉन के ZFC की बात करूँ, वहाँ पे आपको कहीं ना कहीं वेरी एंगल जैसे स्क्रीन पे देखने को मिल जाता है, जो कि आप ईजिली से उसको सेल्फी की तरह यूज़ कर सकते हो। Up and down, high angle and low angle को काफ़ी ईजिली सब शूट कर सकते हो। इसके बाद की अगर मैं एक डिफरेंस की बात करूँ तो वहाँ पे आ जाती है इंटरनल फ्लैश की। तो निकॉन का Z50 कैमरे में आपको इंटरनली फ्लैश मिल जाता है, जो कहीं ना कहीं नाइट के या इवनिंग के टाइम आपको थोड़ा बहुत हेल्प करता है। और वहीं पे निकॉन के ZFC model में जो इंटरनल फ्लैश नहीं है। उसके बाद अगर मैं दोनों कैमरे की अगर मैं डिफरेंसेस की बात करूँ तो कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी में आपको थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है, क्योंकि निकॉन का Z50 model में आपको USB B type port देखने को मिल जाता है, और वहीं पे अगर मैं निकॉन के ZFC की बात करूँ तो कहीं ना कहीं टाइप सी पोर्ट देखने को आपको मिल जाता है, जो कि तो कहीं ना कहीं वो हेल्प करता है आपके पावर सप्लाई को लेके, या फिर अगर डाटा ट्रांसफ़र करें तो उसके फास्ट प्रोसेसिंग में, तो कहीं ना कहीं ये आपको प्लस पॉइंट देता है। दोनों ही कैमरे में 3.5 mm का एक्सटर्नल माइक ऑप्शन देखने को मिल जाता हो। कहीं ना कहीं आप अगर व्लॉग शूट करते हो या फिर वीडियो शूट करते हो तो कहीं ना कहीं 3.5 mm का एक्सटर्नल माइक आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है क्लियर वॉइस रिकॉर्ड करने में। तो दोस्तों ये तो कुछ फिजिकल डिफरेंसेस है जो आपको निकॉन का Z50 model और निकॉन का ZFC model में देखने को मिलते हैं। अब कुछ फीचर्स इंटरनली बताता हूँ जो आपको इसमें प्लस पॉइंट देखने को मिलता है। तो दोस्तों सबसे पहले तो जब आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं दोनों ही कैमरे में, तो यहाँ पे निकॉन का ZFC कैमरे में वीडियो में भी आई फोकस का ऑप्शन दिया हुआ है, जहाँ निकॉन का Z50 model में नहीं दिया हुआ, सिर्फ फेस को ट्रैक करता है या फिर ट्रैकिंग एक्टिवेट कर सकते हो। बट आप निकॉन के ZFC कैमरे में वीडियो में भी आई फोकस का ऑप्शन एनेबल कर सकते हो, जैसे निकॉन के Z6 II में दिया हुआ है। और फीचर एक्स्ट्रा क्या है, और दूसरा इंटरनल फीचर जो आपको इसमें एडवांस देखने को मिलता है वो है कि अगर आप निकॉन के Z50 कैमरे को अगर पावर बैंक से कनेक्ट करते हो तो वो कैमरा क्या होता है, ऑफ हो जाता है, सिर्फ चार्जिंग करता है, आप उस कैमरे को ऑपरेट नहीं कर सकते हो। वहीं पे अगर आप निकॉन के ZFC कैमरे में अगर पावर बैंक कनेक्ट करते हो तो क्या है, कैमरा चार्ज भी करेगा और प्रॉपर आप उसे ऑपरेट भी कर सकते हो। ये काफ़ी प्लस पॉइंट है। कई बार होता है हम लॉन्ग वीडियो शूट करते हैं या फिर कहीं आउटडोर जाते हैं तो वहाँ कहीं ना कहीं आप कंटिन्यू वर्क कर सकते हैं, तो ये प्लस पॉइंट आपको निकॉन के ZFC में देखने को मिलता है। लास्ट में मैं बात करूँगा इसको प्राइसिंग को लेके, तो निकॉन का जो बॉडी प्राइस है, निकॉन का Z50 का जो बॉडी प्राइस है वो है बहत्तर हज़ार नौ सौ पचानवे रुपये, और वही निकॉन का ZFC body है वो है चौरासी हज़ार नौ सौ पचानवे रुपये। तो कहीं ना कहीं बारह हज़ार का जो बॉडी में जो प्राइस का डिफरेंस देखने को मिलता है, बारह हज़ार का डिफरेंस देखने को मिलता है।
तो निकॉन ने ये एमआरपी तो रखी हुई है, बाकी कुछ ना कुछ नया भी दिया है, उसके बारे में एक बार डीपली बात करेंगे कि बारह हज़ार में क्या आपको निकॉन का Z50 लेना चाहिए या फिर zfc लेना चाहिए। तो दोस्तों ये कुछ फिजिकल और कुछ इंटरनली फीचर्स थे जो दोनों कैमरों में डिफरेंसेस है और किस में प्लस और किस में माइनस है, ये आपको देखने को मिल जाता है। ये तो पहला विडियो रहा, इसके बाद भी मैं वीडियो बनाऊंगा कि वेडिंग के लिए या फिर ब्लॉगिंग के लिए या फिर पर्सनल यूज़ के लिए आपको इस कैमरे में से कौन सा कैमरे को परचेस करना चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कैमरों से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा तो कमेंट बॉक्स में पूछे या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी क्वेश्चन आप कर सकते हैं, वहाँ पे भी मैं इसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो वीडियो पे अगर आपने पहली बार विजिट किया तो ऐसे DSLR से रिलेटेड वीडियो मैं बनाते रहता हूँ। चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। तो चलिए दोस्तों एक नए वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।